दोस्तों, जैसा कि सबको पता था, जैसा कि भविष्यवाणी की गई थी, मार्केट के अंदर महाविनाश अभी भी जारी है। मैं बात कर रहा हूं धनतेरस की 30 अक्टूबर 2024 की। आज भी निफ्टी के अंदर, सेंसेक्स के अंदर जितने भी इंडेक्सेस हैं उनके अंदर करेक्शन देखने को मिल रही है। कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जो ऊपर जा रहे हैं और कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जिनके अंदर भारी गिरावट देखने को मिल रही है। तो आज इस समय में सबसे बड़ी बात यह होती है कि लोग ये सोचते हैं कि भाई एसआईपी बंद कर दें या एसआईपी पॉज कर दें दो तीन महीने के लिए जब मार्केट रुक रही है। लेकिन फिर भी जितने भी एक्सपर्ट्स हैं वो हमेशा यही कहते हैं कि एसआईपी हमेशा सबसे अच्छा इंस्ट्रूमेंट है आपको लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स बनाकर देने का। एसआईपी से अच्छा इंस्ट्रूमेंट ना और तरीका किसी भी चीज को नहीं किया गया है, चाहे वो आपकी एफडी हो, भले ही लमसम हो, लमसम आप करेंगे आपको रिटर्न ज्यादा मिल जाएंगे, लेकिन लमसम से ज्यादा अच्छा इंस्ट्रूमेंट तरीका कहा गया है एसआईपी को। और एसआई के, एसआईपी के ऊपर भरोसा भी बहुत ज्यादा है लोगों का। क्यों है, क्यों एसआईपी को एक बेहतर तरीका कहा गया है दूसरे सारे जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स के तरीके हैं उनसे? आज इसके बारे में बात करने वाले हैं। आपके साथ में ना मैं पूरा का पूरा एक लॉजिकल मेथड शेयर करने वाला हूं, जिससे कि आप जितने भी भाई हैं जिन जो कि इस चीज से जुड़े नहीं है, उनका ना जो ये कॉन्सेप्ट है कि भाई मार्केट अगर गिर रही है तो हमें एसआईपी बंद कर देनी चाहिए, वो चीजें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, तो देखते हैं ये जो मार्केट के अंदर जो गिरावट है वो कहां पर जाके थमती है और कब मार्केट बढ़ना शुरू करती है। अभी की बात करूं तो हमारा जो निफ्टी फिफ्टी है वो चौबीस हजार करीबन करीबन साढ़े तीन सौ पॉइंट्स के आसपास चल रहा है। जब सुबह मार्केट खुली थी तो वो ढाई सौ पॉइंट्स, दो सौ पॉइंट से नेगेटिव में थी, लेकिन उसके बाद थोड़ी थोड़ी रिकवरी हुई, लेकिन अभी भी मार्केट नेगेटिव ही है। अब देखते हैं शाम होते होते पॉजिटिव में बंद होगी या नेगेटिव में बंद होगी, देखने वाली बात यह है। मैं आपके लिए ना एसआईपी के बारह महीने लेके आया हूं, क्योंकि कोई भी भाई इन्वेस्ट करता है मंथली करता है और महीने में एक तारीख को करता है। तो मैं सपोज करता हूं कि आप ना यहां पर पांच हजार रुपए महीने की एसआईपी कर रहे हैं, पांच हजार रुपए महीने की एसआईपी मैं यहां पर लिख देता हूं, जिससे कि आप लोगों को सारी की सारी चीजें अगर लिख के अगर मैं आप लोगों को ठीक से ढंग से समझाऊंगा तो आप लोगों ना एक एक चीज को ठीक तरीके से और लॉजिकल तरीके से, ये जो बारह महीने है, बारह जो गिनती है, ये डिनोट करती है बारह महीने को। अब देखिए आपके सामने बारह महीने मैंने लिख दिए हैं। आपकी एसआईपी का अमाउंट मैंने पांच हजार रुपए डाली है कि भाई पांच हजार रुपए महीने की आप एसआईपी करते हैं। अब आप ये भी मान सकते हैं कि आप एक ही फंड के अंदर पांच हजार डाल रहे हैं, या फिर आप ये भी मान सकते हैं कि हजार हजार रुपए पांच अलग अलग फंड्स के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। कोई इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं है, आप एक फंड के अंदर पांच हजार डालते हो या पांच फंड में डालते हो, कोई भी इशू नहीं है। आपका ये मेथड है ये हमेशा हर चीज में सक्सेस रहता है। अब क्यों रहता है उसकी बात करते हैं। और उससे पहले आगे बढ़ूं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दीजिएगा और साथ में अपने इस भाई के चैनल को बिना सब्सक्राइब करे बिल्कुल भी मत जाइएगा। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले भाई इस भाई के चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन दबाना मत भूलिएगा। अब शुरू करते हैं। तो देखिए मैं सपोज करता हूं कि भाई इस महीने आपकी जो मार्केट है वो अप है, फिर डाउन है, फिर अप हो गई, किसी महीने फिर डाउन हो गई, फिर अप हो गई, फिर डाउन है, इस तरीके से आपकी जो मार्केट है। तो इसका मतलब ये है कि भाई मार्केट ना पांच पांच हजार रुपए आप हर महीने डाल रहे हैं, मार्केट का सेंसेक्स या उसका पॉइंट्स क्या है, इससे कोई मतलब नहीं है। लेकिन आपके सामने ये कि थोड़ा सा ना समझाने का तरीका है कि भाई किसी महीने मार्केट अप है, किसी महीने मार्केट डाउन है, फिर डाउन है, फिर अप है। मतलब किसी महीने आपको जो यूनिट्स है वो महंगे मिलेंगे, किसी महीने सस्ते मिलेंगे। तो अब ये फायदेमंद कैसे? तो आप एक बात चीज, एक बात समझिएगा कि जनवरी में जब आपने पांच हजार रुपए की एसआईपी करी तो मार्केट अप थी, आपने क्या करा, आपको यूनिट जो थे वो मिलेंगे कम, क्योंकि थोड़े से ज्यादा यूनिट मार्केट अप थी तो जो स्टॉक्स के रेट थे वो ज्यादा हो गए और इसलिए जो एनएवी थी वो भी बढ़ गई, तो आपको यूनिट जो है वो कम मिलेंगे। लेकिन अगले महीने मार्केट डाउन हुई तो अब क्या होगा, आपको यहाँ पे जो यूनिट्स है ज्यादा मिलेंगे। यही तरीका है दोस्तों कि किसी महीने आपको क्या होगा, ज्यादा मिलेंगे, कभी आपको मिलेंगे कम। इस तरीके से ये जो एवरेज है ये इसी तरीके से चलता रहता है इसके अंदर। अगर एसआईपी की बात करूं तो एसआईपी का सबसे बड़ा जो, जो खूबसूरती है वो यही है कि भाई आपको कभी तो क्या होगा कि आपको जो यूनिट्स है वो ज्यादा मिलेंगे और कभी आपको कम मिलेंगे। अभी मैं आपको समझाता हूं कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। अब आप एक बात समझिएगा कि आपके सामने है, एक महीना आपको कम मिला, एक महीना ज्यादा मिला, फिर ज्यादा मिला, फिर कम, फिर ज्यादा, फिर कम, फिर ज्यादा, फिर कम, फिर ज्यादा, कम कम ज्यादा। अगर मार्केट आपकी, जैसे कि जुलाई से बात करते हैं, जुलाई में डाउन रही, आपका सितंबर में डाउन रही, अक्टूबर में डाउन रही, तीन महीने से डाउन है, तो आपको इससे क्या हो रहा है, आपको इससे जो यूनिट्स हैं वो ज्यादा मिल रहे हैं। मतलब होगा ये कि जो जितने भी स्टॉक्स थे निफ्टी फिफ्टी के अंदर ले लीजिए, एनएससी बीएससी पे ले लीजिए, एनएससी में ले लीजिए, तो आपको ज्यादा मिल रहे हैं। क्यों मिल रहे हैं? क्योंकि जो प्राइसिंग है जितने भी स्टॉक्स की वो डाउन हो गई है। जब उनकी प्राइसिंग डाउन हुई तो जो एनएवी था, क्योंकि एनएवी बना तो भाई मिलजुल के बना किससे, स्टॉक्स से बना है। अगर स्टॉक्स के प्राइस गिरेंगे तो आप ऐसी बात है जो म्यूचुअल फंड का यूनिट का प्राइस है वो भी डाउन होगा। अब जब डाउन होगा और तभी आपके एसआईपी लगी है तो उस कंडीशन में क्या होगा, आपको जो यूनिट्स हैं वो ज्यादा मिल जाएंगे। हो सकता है आपको पहले सौ यूनिट मिलते थे, इस बार आपको एक सौ पांच यूनिट मिल जाए या एक सौ चार मिल जाए। अगले महीने फिर डाउन है, फिर आपको यूनिट ज्यादा मिल गए, फिर अगले महीने और डाउन है, आपको और ज्यादा यूनिट मिल गए। अब इसका फायदा कैसे होगा, उसका फायदा समझिए आप। फायदा ऐसा होगा तो जो जितने भी स्टॉक्स हैं उनका रेट बढ़ेगा, और जब उनका रेट बढ़ेगा तो आपका जो म्यूचुअल फंड की स्कीम है उसका एक यूनिट है, क्योंकि वो स्टॉक से मिलकर बना है, उसका भी एनएवी बढ़ेगा। और भाई जब उसका एनएवी बढ़ेगा तो आपने क्या किया था, आपको याद होगा, जब मार्केट सस्ती थी, मार्केट डाउन चल रही थी, तो आपने ज्यादा यूनिट्स ले लिए थे। क्यों? एसआईपी आपने सेम अमाउंट की करी थी, ऐसा नहीं आपने एसआईपी की अमाउंट बढ़ा दी, सेम अमाउंट की आपने एसआईपी करी, लेकिन आपको यूनिट ज्यादा मिल गए। और जब आपको यूनिट ज्यादा मिले, पांच यूनिट आपको ज्यादा मिले, पहले सौ मिलते थे लेकिन अब आपको एक सौ पांच मिले, तो उस पांच यूनिट का मतलब ये है कि आपको उन पांच यूनिट का एक्स्ट्रा पैसा मिलेगा। ऐसे ही अगर मार्केट अप है तो उस कंडीशन में क्या होगा, वैसे एवरेज मान लीजिए आपको सौ मिलते थे, लेकिन इस बार आपको कितने मिले, पिचानवे मिले।
तो उससे क्या हुआ भाई, जो यूनिट्स था उनका रेट हाई हो गया, स्टॉक्स का रेट हाई हो गया, इसलिए आपको यूनिट्स कम मिले। तो उस कंडीशन में क्या हुआ, आपकी जो एवरेजिंग थी वो थोड़ी खराब हो गई। तो देखिए इस तरीके से ऐसा होता है कि साल में बारह महीने है और बारह महीने में जो तीन सौ पैंसठ दिन है उसके अंदर ऐसा तो है नहीं भाई कि तीन सौ, तीन सौ पैंसठ दिन मार्केट गिरती ही रहेगी, और ऐसा भी नहीं है कि तीन सौ पैंसठ के तीन सौ पैंसठ दिन ही मार्केट उठती रहेगी। तो होता यह है कि भाई एस I P आपकी जिस डेट को लग रही है और उस टाइम मार्केट टूटती भी चल रही है तो आपको ज्यादा यूनिट मिल जाते हैं, और जब आपको मार्केट हाई चल रही होती है तो आपको यूनिट कम मिल जाते हैं। इस तरीके से जो एवरेज निकलती है ना आपकी, वो आपकी एवरेज हमेशा बराबर ही रहती है। उससे ये कभी फर्क नहीं पड़ता है कि भाई आपने मार्केट गिर रही है तो, और अगर आपने एसआईपी उस समय बंद कर दी तो आप सबसे बड़ी मूर्खता कर रहे हैं। मूर्खता क्यों कर रहे हैं आप समझ गए होंगे, क्योंकि भाई वो समय था आपका यूनिट्स ज्यादा लेने का, लेकिन आपने क्या करा, वहां पे आपने एसआईपी को पॉज कर दिया। लेकिन आप फिर आप क्या करोगे, आप करोगे उल्टा। जब मार्केट हाई चल रही होगी उस समय आपको यूनिट्स कम मिलेंगे, सौ की जगह पचानवे मिलेंगे, तब आप अपनी एसआईपी चालू रखेंगे। तो अगर आप अपनी एसआईपी बंद करते हैं ऐसी कंडीशन में, तो उस कंडीशन में आपको नुकसान है, लॉन्ग टर्म में जो आपके रिटर्न्स है वो कम मिलेंगे। होता क्या है कि वैसे होता क्या है कि कभी आपने यूनिट्स कम मिले, कभी ज्यादा मिले, तो इस तरीके से जो आपका सौ यूनिट का एवरेज था वो और आपका बराबर होता वो चलता है कि किसी दिन महीने दो चार आपको वो यूनिट कम मिल गए, किसी महीने तो ज्यादा मिल गए, तो एवरेजिंग बराबर चलती है। लेकिन होता क्या है कि भाई आप महंगाई जब होगी तब तो आप खरीदेंगे, लेकिन जब सस्ताई होगी, डाउन होगी, तब आप बंद कर देंगे, तो उस कंडीशन में आपको जो रिटर्न है आपके, जो आपका गोल अमाउंट है वो कम हो जाता है। इस चीज का हमेशा ध्यान रखिएगा, कभी भी अपनी जो एसआईपी है उसको आपको कभी भी जब मार्केट डाउन है कभी भी बंद नहीं करना है, उसको चालू रखना है। तो आशा करता हूँ एक छोटे से एग्जाम्पल से शायद आपको समझ, मैंने समझाने की कोशिश करी, शायद आप लोग इस चीज को समझे हो, ठीक है। और हो सके तो मार्केट डाउन होती है ना तो अपनी एसआईपी के अंदर थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा अमाउंट डाल दे, हजार पांच सौ रुपए, दो हजार रुपए फालतू डाल दे। उससे होगा क्या, जो यूनिट आपको सौ, एक सौ पांच मिल रहे थे, सौ की जगह एक सौ पांच मिल रहे थे और आपने एक्स्ट्रा अमाउंट डाल दी, तो वहां पे आप एक सौ बीस यूनिट खरीद लेंगे। तो उससे फायदा ये होगा कि जब मार्केट अप होगी ना तो आपके पास उससे एडजस्ट करने के लिए और ज्यादा यूनिट्स होंगे। तो आपका जो गोल था मान लीजिए एक करोड़ का, और वो बीस साल में पूरा होता था, तो अगर इस तरीके से आप चलेंगे तो वो आपका जो गोल है ना, हो सकता है वो सत्रह साल में पूरा हो जाए या अट्ठारह साल में पूरा हो जाए, या फिर जो बीस साल में आपको एक करोड़ रुपया चाहिए था वो एक करोड़ की जगह अब आपको एक करोड़ बीस लाख रुपए मिले। ऐसा एक सौ एक, ये चीज एक सौ एक परसेंट काम करती है। ये मेरी खुद की चेक करी हुई, ट्राई एंड टेस्टेड है। आप भी इस चीज को एक बार यूज करके देखिए, आपको पॉजिटिव रिटर्न्स एक सौ एक परसेंट मिलेंगे, लेकिन जो इसका इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा वो कम से कम आपको तीन से चार साल में देखने को मिलेगा अपने पोर्टफोलियो में। अगर आप सोचेंगे कि आपको एकदम से इसका बेनिफिट देखने को मिलेगा तो नहीं मिलेगा। वो इसलिए क्योंकि थोड़ा सा जब पुराना हो जाता है ना आपका पोर्टफोलियो, तीन चार साल पुराना हो जाता है, तब आपको रिटर्न से फर्क दिखता है। एक बार करके देखिएगा, आजमा के देखिए, आपको एक सौ एक परसेंट इसका फायदा होगा। और साथ में जो भी मेरा भाई अपना नया पोर्टफोलियो बनवाना चाहता है या फिर अपना पोर्टफोलियो रिव्यू कराना चाहता है, सिर्फ नौ सौ निन्यानवे रुपये चार्ज है। आप डिस्क्रिप्शन में डिटेल लिखी हुई है, डिस्क्रिप्शन में जाके मोबाइल नंबर पे, व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर अपनी जीमेल आईडी पे अपनी डिटेल भेज सकते हैं। सारी की सारी चीजें लिखी हुई है, चार्जेस लिखे हुए हैं, अभी चार्जेस कम किए हुए हैं, चार्जेस लिखे हुए हैं, डिटेल लिखी हुई है, क्या क्या भेजना है, कैसे पेमेंट करनी है, सब लिखा है। आप जाके चेक करें और करवाना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अगर आपके पास बहुत ज्यादा फंड्स है तो जरूर रिव्यू कराइएगा, क्योंकि उस कंडीशन में आपके जो रिटर्न्स हैं वो लॉन्ग टर्म में खराब हो जाते हैं। ठीक है, तो आज के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।